अब हम वचन सुनने जा रहे हैं, अपने आप को तैयार करें। हालेलुया। गीतों के द्वारा प्रभु की आराधना और स्तुति करने के लिए प्रभु ने मदद किया। हालेलुया। प्रभु तू मुझसे बात कर। हम प्रार्थना करें। हालेलुया। आने वाले दिनों में और क्या-क्या घटनाएं होने जा रही हैं हमें नहीं मालूम। दसवें महीना का पहला दिन एक रविवार था, तब भी हमने यही प्रार्थना किया था, प्रभु ये नए महीने के लिए धन्यवाद। आने वाले सप्ताह में क्या-क्या होने जा रहा है हमें नहीं मालूम, तुझ में बलवंत होने के लिए मदद कर। हालेलुया, हालेलुया। मिलकर हम प्रार्थना करें। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं। प्रभु, गीतों के द्वारा आपकी स्तुति और आराधना करने के लिए आपने मौका दिया। अब हम आपके पवित्र वचन के सामने आते हैं। प्रभु, हम एक एक से बोले और बात करें। आज की आराधना हम सबके लिए आशीष का कारण। जब हम आपका वचन मनन करने जा रहे हैं, वचन के गहराइयों को खोल कर दें, ताकि आपकी आवाज को, आपकी योजना को समझकर हम बलवंत हो सकें, विश्वास में और दृढ़ हो सकें, और हमारा जीवन आपके नाम के महिमा का कारण बने। गहराइयों को प्रकट करके दे प्रभु। सब महिमा आप ही को देते हैं, यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। मैं प्रभु का धन्यवाद देता हूं। आप सबके साथ एक बार फिर प्रभु के चरणों में आने का प्रभु ने मौका दिया। आज जब हम आपके साथ आराधना में भाग ले रहे हैं, हम लोग नेपाल में हैं। पिछले दिनों में आपसे, आ, आप लोगों से हमने विषय रखा था, प्रार्थना करते रहें। अलग-अलग जगहों में जाकर प्रभु के दास दासी और कलीसियाओं को मिलने के लिए और हौसला देने के लिए, उनके साथ प्रार्थना करने के लिए प्रभु ने मौका दिया। और आसाम और पूर्वोत्तर का क्षेत्र की सेवकाई के पश्चात अभी हम नेपाल में आए हैं। नेपाल में अलग-अलग जगहों में जाकर प्रभु की सेवा करने का प्रभु मौका दे रहा है। और, अ, आप लोग आगे भी हमारे लिए निरंतर प्रार्थना करते रहें। प्रभु की मर्जी हो तो, प्रभु के आमद में देरी हो तो अगले रविवार हम भोपाल में होंगे। और इन पिछले दिनों में बेशक हम अलग-अलग जगहों में थे, बराबर, अ, ऑनलाइन, अ, सेवकाई करने के लिए प्रभु ने मदद किया। कई जगहों में परिस्थिति विपरीत थी, सफर था, कई जगहों में इंटरनेट का सिग्नल बहुत कमजोर था, तो इसीलिए हम लोग को पहले ही आराधना रिकॉर्ड करना पड़ता है, ताकि आप तक जब आप लोग रविवार सुबह नौ बजे अपना ऑनलाइन बैठते हैं, तब आपके सामने बिना विलंब के बिना कोई दिक्कत के आराधना में आप भाग ले सकते हैं। ये सब करने के लिए प्रभु ने हमें मदद किया। यही कारण है पिछले सप्ताह के रविवार के आराधना में जब दुनिया भर इसराइल के ऊपर का हमला का विषय चल रहा था, हमने अपनी आराधना में उसके विषय में कोई उल्लेख नहीं किया। उसका कारण और कुछ नहीं, यह घटना होने के पहले हम लोग को यह आराधना रिकॉर्ड करना था। जब ये आराधना हम लोग रिकॉर्ड कर रहे थे तब ऐसी कोई घटना नहीं हुई थी, इसलिए पिछले सप्ताह के आराधना में हमने उसका उल्लेख नहीं किया। सो, जब आराधना लाइव होता है, यानी रिकॉर्डिंग नहीं, बिल्कुल सीधा प्रसारण होता है, तब हम उस समय दुनिया की घटनाएं, उस सुबह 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 तक हुई घटना आप सबको बहुत बताते हैं। सो, आप इस बात को समझ पाएंगे, मैं विश्वास करता हूं। और अगली बात, हम शुरू से ही हमारी सेवकाई में हमने एक बात को ध्यान रखा है कि प्रभु के आगमन की बात को हम महत्व देते हैं। सबसे मुख्य बात, हमारा प्रभु अति शीघ्र आ रहा। सो कलीसिया को प्रभु के आगमन के लिए तैयार करने का वो दर्शन प्रभु ने जब हमें दिया है, तभी हम मारानाथा मारानाथा शब्द कहते हैं, प्रभु यीशु जल्दी आ रहा। तो विस्तार से पिछले दिनों में प्रकाशित वाक्य का विषय सिखाया गया, उसमें भी एक एक घटना के बारे में बताया गया। इसलिए ध्यान रखें, अब आगे से जब ये घटनाएं होती हैं, हम उन घटनाओं का ज्यादा विश्लेषण नहीं करेंगे। क्यों? वचन के आधार पर एक एक बात को बताया गया, समझाया गया। अब जब घटनाएं हो रही हैं जिसके बारे में पहले ही बताया गया, अब आपका काम है घटनाओं के बारे में सुनकर प्रभु के आगमन के लिए हम लोग तैयार हो जाएं। क्योंकि कई बार कितना भी हम वचन बताएं, कई लोग उस वचन के गंभीरता को समझ नहीं पाते हैं। वो उन बातों को हल्का लेते हैं जब तक कोई घटना घटती नहीं है। सो जब दुनिया किसी बात, ऐसी कोई बात की तैयारी में ही नहीं था, इसराइल में जो घटना हुई, अभी भी वो घटनाक्रम चल रही है। आगे कौन सा रुख लेगा वो हम कोई भी बोल नहीं सकते हैं।
इस्राएली लोग, सबत का दिन था, पहले आपको मैंने बताया शुक्रवार शाम को छह बजे ही उन लोग अपना सबत का मेज भी तैयार कर लेते हैं, खाना भी तैयार किया, सब कुछ तैयार किया। लेकिन पिछला सबत सुबह खाना, सबत का मेज भी तैयार है, खाना भी तैयार, हर कोई सबत मना रहा है। और योम किप्पुर का वो जो लड़ाई जो पचास साल पहले हुआ था, उसका पचासवां वर्षगांठ था। वो योम किप्पुर भी, योम किप्पुर की वो जो लड़ाई, योम किप्पुर क्यों है? क्योंकि इसराइलियों का सबसे पवित्र दिन है जब महायाजक अति पवित्र स्थान में जाता है। उस दिन इसराइल कोई काम नहीं करता। उस दिन छह अरब देशों ने इसराइल पर हमला किया था और उस समय भी जब हमला किया था बहुत लोग मरे थे, लेकिन दुनिया का इतिहास में आज तक वो लड़ाई, पुराने लोग उस समय के जो लोग हैं उनके मन में छप गया है कैसे इसराइल योम किप्पुर पर जब उस पर हमला हुआ था, मात्र छह दिन में, छह उन पूरे इसराइल के ऊपर आसपास से जब हमला हुआ, छह अरब देशों ने हमला किया था, छह दिन में कैसे इसराइल ने उनको हराया और जितनी जमीन इसराइल की उस समय थी उसकी दुगनी जमीन उसने कब्जे में लिया। उस लड़ाई का सिक्स डे वॉर का वर्षगांठ मनाते वक्त हमास ने फिर दोबारा हमला किया। अब इस घटना को देखने के अलग-अलग तौर तरीके हैं। हर कोई इस घटना को, इस बड़े घटना को जब देखता है, हजारों में मरे हैं, 500-600 नहीं है। सबत के दिन जब यहूदी के ऊपर हमला करता है 200-300 नहीं मरते हैं, क्योंकि वो व्यवस्था के इतने पक्के हैं कि वो काम में नहीं जाएंगे, कुछ नहीं करेंगे चाहे हमला हो जाए। बहुत मरे हैं, हजारों में मरे हैं, कितनों को गुलाम बना दिया है। अब ये लंबा खींचेगा। अब रूस और यूक्रेन का लड़ाई इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बेशक वो लड़ाई लड़, चल रही है, उधर लड़ाई चल रही है, इधर अगला मोर्चा खुल गया है। सो ये सब जब होते वक्त हमारा विश्वास, एक विश्वासी ये दृश्य को देखता कैसे है? लोग कहते हैं इसराइल का इंटेलिजेंस दुनिया का सबसे खतरनाक इंटेलिजेंस है। इसराइल की सेना, वायु सेना, जल सेना बहुत शक्तिशाली है। बेशक एक छोटा देश है तो भी इतनी बड़ी भूल कैसे हो गई कि हमास उस पर हम, हमला करने जा रहा है, इनको मालूम ही नहीं था।
दुनिया ये कहती है मालूम ही नहीं था, लेकिन मेरा सोच, मेरा व्यक्तिगत सोच, ये भूल नहीं है, ये भूल नहीं है। मैं इतना ही कहूंगा, ये इसराइल से हुई गलती नहीं है। उसके पीछे का कारण, ये छोटा मोटा देश नहीं है, दुनिया का सबसे सबसे शक्तिशाली, सबसे इफेक्टिव इंटेलिजेंस मोसाद इसराइल का है। इसके पीछे कुछ ना कुछ योजना है, ऐसे हुई भूल नहीं है। अगली बात, सर्वशक्तिमान परमेश्वर जिसने इस कौम के साथ वाचा बांधा है, ध्यान रखें, इसराइल एक ऐसा देश है जिसके साथ सर्वशक्तिमान एकमात्र जीवित परमेश्वर ने वाचा बांधा है, वायदे दिए हैं। उस देश में ऐसी बात होना है तो सर्वशक्तिमान की अनुमति होना है, उसके अनुमति के बिना ये नहीं होगा। इसराइल सोचता है हम सुरक्षित हैं, हमारे पास आयरन डोम है, बाहर से कोई हमला करेगा तो हम सुरक्षित हैं, बाड़ा बनाया हुआ है, सीमेंट के दीवार खड़े किए हैं, लोहे के तार बिछाए हैं, कटीले तार बिछाए हैं, क्या क्या नहीं किया, लेकिन फिर भी एकदम ऐसा हमला इसराइल की कमर तोड़ देता है। अब ये यहूदी मरते दम तक ये बात को नहीं भूलेगा कि हम कितने भी अपने आप को अकलमंद समझते हैं, हम सुरक्षित नहीं। इनको अपने ऊपर ही शक आ गया, ऐसे क्यों? दुनिया के सबसे ढीठ एक कौम है तो वो यहूदी कौम है। दुनिया के बाकी सबको ये कुत्ते की कीमत नहीं देते हैं, ये हम सबको कुत्ता ही समझते हैं। मैं प्रभु यीशु ने कनानी स्त्री को कहा हुआ वो शब्द का उल्लेख कर रहा हूं। ये कौम के ऊपर ऐसा हमला क्यों? हजारों में क्यों मरे? हजारों में हॉस्पिटल में क्यों?
उसके पीछे का संदेश तुम्हें एक खास उद्देश्य से चुना था। अब हम भी जैसे प्र, प्रकाशित वाक्य सीख रहे थे, तब भी दुनिया की घटनाक्रम हमारे अध्ययन से मेल खाते खाते चल रहा था। वैसे यहां भी हम लोग भी भविष्यद्वक्ता का विषय सीख रहे हैं और उसमें मूसा, पिछले सप्ताह आपने ध्यान दिया होगा कैसे मूसा सिनाई पर व्यवस्था को लेकर इस्राएलियों के पास आ रहा। वो घटना हम सीख रहे हैं और इस सप्ताह ये घटना अपने आप को ढीठ समझते हैं। परमेश्वर ये होने दिया ताकि इस्राएल भी समझें कि वो अपने ऊपर घमंड ना करें। अब ये जो लड़ाई शुरू हो गई, इसके पीछे सिर्फ हमास नहीं, जो समाचार पढ़ते हैं, जो मिडल ईस्ट उधर की घटनाओं को ध्यान देते हैं, उनको इस बारे में अच्छी तरह मालूम होगा कि कैसे उत्तर में हिजबुल्लाह है, बगल में हमास है, हिजबुल्लाह के पीछे ईरान है, उसके साथ साथ सीरिया है और इन सब के पीछे रूस भी है। यानी यह घटना चक्र ऐसा एक चक्र है जिसमें रूस भी आ गया है। और वचन में गोग मागोग का लड़ाई के विषय में हमने पहले वचन सीखा है कैसे ये देश सब आएंगे। अब रूस अकेला नहीं, नीचे से तुर्की भी है, बगल में सऊदी अरब है, उधर से जॉर्डन भी है, बाकी मुस्लिम देश सब इसराइल के खिलाफ। अमेरिका अपना एयरक्राफ्ट कैरियर इसराइल के बगल में लाकर खड़ा कर दिया है। ये साधारण बात नहीं है। अमेरिका और पाश्चात्य के देश इसराइल की मदद के लिए मेडिटेरेनियन सी में आकर खड़े हैं। उधर से रूस, तुर्की, ईरान, चाइना, ये सब हमास के साथ। यूनाइटेड नेशंस में, संयुक्त राष्ट्र में अभी भी इतना घमासान एक हमला होने के बाद भी सिक्योरिटी काउंसिल अभी तक उसके विरोध में कुछ एक मत से बोल नहीं पाई। ये सब बातें दुनिया के घटनाक्रम को, घटना, दुनिया की परिस्थिति को दिखा रहा है कैसे विरोधी मसीह का प्रकट होने का समय अति नजदीक है।
अब इस बात को आगे देखते वक्त इसको समझने के लिए एक बात ध्यान रखना, परमेश्वर के वचन को गंभीरता से लेना अति आवश्यक है। हम भी आपसे विनम्र विनती करते हैं, प्यारे भाइयों, बहनों, नौजवान, बुजुर्ग, प्रभु ने अपना वचन हमारी भाषा में हमें लिख कर दिया है, उसकी गंभीरता का आप एहसास करें। इस वचन से दाएं बाएं हटोगे फिर हमें प्रार्थना करने के लिए मत बोलिए। इस वचन से आप दाएं बाएं हटकर अपनी मर्जी के अनुसार काम करने के बाद फिर आप जब हमें बोलते हैं प्रार्थना करने के लिए, हम क्या प्रार्थना करें? अब्राहम के समय में परमेश्वर ने अब्राहम से वाचा बांधा था, ये पूरा देश मैं तुझे दूंगा, तेरी कौम को दूंगा। अब्राहम उस बात को समझ गया था, इसलिए अब्राहम के आठ संतान थे। इसहाक, उसको परमेश्वर अब्राहम ने कनान में रखा और बाकी सबको, इश्माएल को जो हाजरा के द्वारा हुआ, केतुरा के द्वारा हुआ वह छह, इन सबको जीते दी दान देकर कनान के बाहर भेज दिया था, क्योंकि कनान इसराइल के लिए था। उसके बाद जब ये वापस मूसा यहोशू के अगुवाई में वापस कनान में आए, तब भी साफ साफ कहा गया था, बारह गोत्र को बारह जगह नाप कर दिया था, इस देश को वश में लेने को बोला। लेकिन तब कई गोत्रों ने समझौता किया, बोला निकालेंगे नहीं, आप भी रहो हम भी रहेंगे। आज उसी का भुगत रहे हैं, आज उसी का परिणाम आपको भुगतना है। जैसे परमेश्वर ने कहा था, अगर उस लकीर से आप दाएं या बाएं थोड़ा सा भी हिलेंगे, प्यारे अजीज, भुगतना पड़ेगा, आपकी पीढ़ी भुगतेगी। भस्म करने वाला आग, परमेश्वर का वचन, उसको हल्का ना लें। आज कितने परिवार बर्बाद, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, बोलते प्रार्थना कर दीजिए। हम तो प्रार्थना करना चाहते हैं, लेकिन हमने उसके सामने प्रार्थना करना है जो धर्मी है, जो न्यायी है, जो पक्षपात नहीं करता है, दयालु है।
प्रेम करता है, लेकिन परमेश्वर का न्याय कभी प्रेम से टकराव नहीं करेगा। परमेश्वर का धर्म परमेश्वर के करुणा के खिलाफ कभी काम नहीं करेगा। इसलिए मैंने और आपने प्रभु के वचन को गंभीरता से समझना है। अब इधर हम लोग अपने विषय में जब आ रहे हैं, मूसा पहाड़ के ऊपर, परमेश्वर का नबी, उसकी सेवकाई, व्यवस्था पाया, हमने वो पिछले सप्ताह देख लिया। अब व्यवस्था अकेला नहीं, मैं जल्दी से आगे बढ़ रहा हूं। मूसा ने, परमेश्वर ने मूसा को पहाड़ के ऊपर जब वो था, स्वर्गीय मिलाप वाला तंबू का पूरा नक्शा मूसा को दिया। परमेश्वर का नबी, उसकी सेवकाई सिर्फ भविष्यवाणी करना नहीं। आज बहुत सारे ऐसे नबी जो भविष्यवक्ता हैं, जो अपने आप को भविष्यवक्ता बोलते हैं, कोई अपने आप को प्रेरित बोलता, जो मन में आया बोल देते हैं। वचन तो पूरा सीखा नहीं, वचन का पूरा गहराई मालूम नहीं चला, लेकिन बोलते हैं मैं डॉक्टर हूं, वचन का डॉक्टरेट है। फिर बोलते हैं हम रेवरेंड हैं, अपने नाम के आगे आर ई वी लगा देते हैं, रेवरेंड। उसका मतलब अति भय के योग्य, वो है रेवरेंड का हिंदी अनुवाद। जैसे हमारे देश में इंडिया और भारत का बात चल रहा, भारत तो हम हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में इंडिया बोलते हैं। वैसे अगर आप अपने नाम के आगे आर ई वी रेवरेंड लगाते हैं तो उसका हिंदी अनुवाद अति भय के योग्य। वाह वाह, इतनी हिम्मत हो गई अपने नाम के आगे रेवरेंड लिखने की। हमें तो अपना मत्था, सिर नहीं, अपना मत्था जमीन में लगाना है आपके सामने। हम ऐसे नहीं कर सकते, हम ऐसे इंसान के सामने करते हैं, लेकिन जो रेवरेंड होता है उसके सामने ऐसे नहीं, हम अपना मत्था जमीन में लगाते, क्योंकि आप अति भय के योग्य हैं, परमेश्वर से भी बड़े हैं। क्या इंसान। इधर मूसा परमेश्वर का नबी पहाड़ में बैठा है, चालीस दिन चालीस दिन दो बार।
क्या कर रहा है ऊपर? व्यवस्था पाया सिर्फ नहीं, परमेश्वर के मंदिर का पूरा नक्शा पाया है। ऊपर से मूसा जब नीचे उतर रहा है, स्वर्गीय मिलाप वाला तंबू को उसका दृश्य पूरा देखकर नीचे क्यों उतर रहा है? ऐसा ही एक इधर बनाना है। जो स्वर्गीय मिलाप वाला तंबू है उसी का प्रतिबिंब इस पृथ्वी में बनाना है। उसके लिए परमेश्वर ने मूसा को ज्ञान और समझ दिया, बजलील जैसे और लोगों को परमेश्वर ने खड़ा किया जो मूसा के साथ मिलकर उस स्वर्गीय मिलाप वाला तंबू का वैसा ही प्रतिबिंब इधर पृथ्वी में बनाए। मैं उन सब बातों के विस्तार में नहीं जा रहा। जब संदूक का विषय हम लोग सीख रहे थे तब हमने ध्यान दिया उस मिलाप वाले तंबू का संदूक जो अति पवित्र स्थान में रखा जाता है, मूसा ने खुद अपने हाथ से बनाया। अब ये मिलाप वाला तंबू जैसे परमेश्वर ने कहा था वैसा ही बनाया। अब आइए पढ़िए निर्गमन उनतालीसवां अध्याय, उसका बयालीस और तैतालीस। Exodus chapter 32, Exodus chapter 39, उनतालीसवां अध्याय, एक्सोडस 39, 42, 43, പുറപ്പാട് മുപ്പത്തൊമ്പതിന്റെ നാൽപ്പത്തിരണ്ടും നാൽപ്പത്തിമൂന്നും. अर्थात जो जो आज्ञा यहोवा ने मूसा को दी थी उन्हीं के अनुसार इस्राएलियों ने सब काम किया। तब मूसा ने सारे काम का निरीक्षण करके देखा कि उन्होंने यहोवा की आज्ञा के अनुसार सब कुछ किया है, और मूसा ने उनको आशीर्वाद दिया। मैं दोबारा पढ़ रहा हूं। अर्थात जो जो आज्ञा यहोवा ने मूसा को दी थी उन्हीं के अनुसार इस्राएलियों ने सब काम किया। तब मूसा ने सारे काम का निरीक्षण करके देखा कि उन्होंने यहोवा की आज्ञा के अनुसार सब कुछ किया है, और मूसा ने उनको आशीर्वाद दिया। मूसा क्या देख रहा है? परमेश्वर का नबी क्या देख रहा है? जैसे बताया गया क्या सब बात वैसे ही है? हर बात को परमेश्वर ने एक ही व्यक्ति को दिखाया था और वो एक व्यक्ति नीचे की सब बात को देख रहा। हर बात जैसे दिखाया, जैसे आज्ञा दी, वैसे ही किया है ना। तब जाकर नबी इसराइल को मूसा ने उनको आशीर्वाद दिया। प्यारे अजीज, परमेश्वर का आशीष, दोबारा कहता हूं, परमेश्वर का आशीष आपके जीवन में होना है तो आपने ध्यान ये देना है कि जो कुछ मैं करता हूं, मेरा पूरा जीवन, संपूर्ण जीवन परमेश्वर के वचन के अनुसार होना है। हर बात, अगर ऐसी हर बात मैं वचन के अनुसार करता हूं तो आशीर्वाद की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आशीष आपका हक है। दोबारा कहता हूं, आशीष आपका हक है, लेकिन हक तभी बनता है जब आपके जीवन को आपने परमेश्वर के वचन के अनुसार बनाया है। आज बहुत सारे आशीर्वाद के प्रचारक क्यों खड़े हुए? लोगों को गुमराह, सरासर धोखा, शैतानी उपदेश लेकर आकर लोगों को गुमराह करते हैं। तुम्हें आशीष मिलेगा, इधर उधर की चिकनी चुपड़ी बातें कर कर लोगों को गुमराह करते हैं। परमेश्वर यही देखता है, क्या मेरा जीवन वचन के अनुसार मैं बना रहा हूं? जो भी फैसले मैं करता हूं क्या वचन के अनुसार है? मिलाप वाला तंबू को जब हम देखें, मैं अगर मूसा के स्थान में होता तो मेरा दिमाग घूमना था, क्योंकि कई बातें हैं जो हमारे सोच के अनुसार ठीक नहीं है। उसमें रखा हुआ एक एक सामान, उसको बनाने का तरीका हमारे तरीके जैसा नहीं है। इसी तरह आज हम विश्वासियों के साथ दिक्कत, परमेश्वर का वचन को पूरा का पूरा मानने में हमें बड़ी दिक्कत आती है, बड़ी दिक्कत आती है। हम चाहते हैं हमारी भी सोच के अनुसार बात हो, आखिर मेरा ना जीवन है, और फिर ऊपर से प्रभु से आशीष मांग लेंगे। शादी अपने तौर तरीके से करेंगे और प्रभु के दास को बोलेंगे आ जाएं और आशीर्वाद मांगे।
घर बनाना हो, चाहे नौकरी हो, चाहे परिवार की कोई भी बात हो, क्या आप ध्यान देते हैं? वचन के अनुसार है, वचन के अनुसार है। आज इस्राएली हाय हाय कर रहे हैं, चीखे मार रहे हैं, परेशान हैं, हमसे ये भूल कैसे हो गई? तुम्हारी भूल, तुम परमेश्वर की व्यवस्था को स्थान नहीं दिए, तुम अपने आप को और बातों में उलझाए रखे और आज भुगतना है। वही इस्राएल आज चीखे मारते हुए आपसे और मेरे से क्या कह रहा है? प्यारे भाई और बहन, व्यवस्था से दाएं बाएं ना जा, परमेश्वर के वचन से दाएं बाएं ना जा, भुगतेगा। कम से कम हमें देखकर सीख ले। हमारे सबत के दिन हम पर हमला हो गया, हमारे विश्राम के दिन हम पर हमला हो गया। हम आपको चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं, कम से कम हमें देखकर सीख लो। प्यारे अजीज, क्या हम सीखेंगे? आगे एक और आयत में पढ़ता हूं, लेवी व्यवस्था नौ का तेईस और चौबीस। लेवी व्यवस्था नौवां अध्याय, Leviticus chapter nine twenty three and twenty four. तब मूसा और हारून मिलाप वाले तंबू में गए और निकलकर लोगों को आशीर्वाद दिए। तब यहोवा का तेज सारी जनता को दिखाई दिया और यहोवा के सामने से आग निकली और चर्बी सहित होम बलि को वेदी पर भस्म कर दिया। इसे देखकर जनता ने जय जयकार का नारा लगाया और अपने अपने मुंह के बल गिरकर दंडवत किया। मैं दोबारा वो वचन पढ़ रहा हूं। तब मूसा और हारून मिलाप वाले तंबू में गए और निकलकर लोगों को आशीर्वाद दिया। तब यहोवा का तेज सारी जनता को दिखाई दिया और यहोवा के सामने से आग निकली और चर्बी सहित होम बलि को वेदी पर भस्म कर दिया। इसे देखकर जनता ने जय जयकार का नारा लगाया और अपने अपने मुंह के बल गिरकर दंडवत किया। इतना ललकार क्यों, नारा क्यों? परमेश्वर की महिमा को हमने देखा है। मूसा ने तो जलती झाड़ी में देखा, हमारे बाप दादे अब्राहम के सामने ये परमेश्वर आकर बैठा था।
अब्राहम पिता के द्वारा, सारा मां के द्वारा बनाया खाना को परमेश्वर ने खाया था। अब हम परमेश्वर की महिमा को अपने आंखों से हम देख सकते हैं। कोई तस्वीर नहीं है। मूसा और हारून अंदर जाकर बाहर आकर लोगों को यह नहीं बोल रहे ताली बजाओ परमेश्वर आ गया। नहीं, नहीं। आज हमारे कई जगहों में होता है, प्रभु का दास प्रचार करने स्टेज में जाता है, दुनिया ताली बजाने लगती है। ये कहां से ये आदत सीखा है? किसने सिखाया आपको ये सब? सर्वशक्तिमान की उपस्थिति में कोई प्रचार करने मंच पर चढ़ता है तो ताली बजता है। यह है वचन का संस्कार। प्यारे अजीज, हम अपने आप को जांच कर देखें, हम जो कुछ करते हैं क्या वचन के अनुसार है या इधर उधर से सीखी हुई रीति रिवाज को लेकर आए हैं? अगर इधर उधर की चीजों के अनुसार आप करते हैं तो इस संसार का सरदार अगर राशन पानी लेकर पीछे आ गया तो कौन बचाए, कौन छुड़ाएगा? आज इतने लोग परेशान क्यों हैं? नाम यीशु का, जीवन संसार का। निकले तो मिस्र से, लेकिन मिस्र से, मिस्र अंदर से बाहर निकला नहीं है। इधर मूसा और हारून अंदर गए, परमेश्वर का महिमा प्रकट है। दुनिया जल जय जयकार की ललकार कर रही है। क्यों? हमने महिमा देखा है। वो आग आकर वेदी के ऊपर से सब कुछ भस्म कर गया। हमने आग देखा है, हमने महिमा देखी है। मूसा तूने अकेले नहीं, हारून तुमने अकेले नहीं, हमने भी देखा है। प्यारे अजीज, परमेश्वर अपनी महिमा आपको दिखाना चाहता है। सेनाओं का यहोवा परमेश्वर केवल अब्राहम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर नहीं, आपका भी परमेश्वर है। अपनी महिमा आपको भी दिखाना चाहता है। लेकिन अगर आपने परमेश्वर की महिमा देखना है तो एक बात, जीवन के हर बात, मेरे जीवन का हर बात मैं वचन के अनुसार करूंगा। परमेश्वर के वचन से दाएं बाएं नहीं जाऊंगा। हम लोग भी सेवकाई के दौरान जूम सेशन बीच बीच में क्यों चलाते हैं? अलग अलग जगहों में जाकर विश्वासियों से अब हम प्रचार नहीं कर रहे, हम सवाल पूछने का मौका दे रहे हैं।
अभी सब ऑनलाइन वचन सिखाने के कारण जहां कहीं जाते उधर वचन का प्रचार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वचन बहुत सिखाया गया। हम लोगों से सवाल पूछने को प्रोत्साहित करते हैं, पूछिए सवाल। क्यों? हमें सब कुछ मालूम नहीं है। अब ये ना सोचिए हम सब कुछ सीख कर आपको बता रहे हैं। हम सवाल पूछने का इसलिए मौका देते हैं ताकि आप पूछ सकते हैं, आपके जीवन में कोई अगर बात है, वचन के अनुसार उसको कैसे बनाएं, कैसे चलें। वचन है, वचन पढ़ते हैं, सीखते हैं, इस वचन को मैंने और आपने अपने जीवन में प्रयोग में लाना। नहीं है तो अन्यथा, नहीं है तो ये वचन मेरा न्याय करेगा, फिर मुझे बचाने वाला कोई नहीं होगा। प्यारे अजीज, प्यारे भाइयों, प्यारे बहनों, प्यारे नौजवान, दुनिया का घटनाक्रम और हमारे सामने प्रभु का वचन। अब आज जब आप रविवार को आराधना में भाग ले रहे हैं, लाइव लाइव आराधना नहीं है, रिकॉर्डिंग है। हमें नहीं मालूम इस समय दुनिया की स्थिति क्या है, शायद ये रिकॉर्डिंग हो और प्रभु आ गया, कलीसिया चले गई। आप आराधना के लिए बैठे हैं लेकिन कलीसिया चले गई। हमारा प्रभु का आगमन इतना नजदीक, सारी दुनिया के नजर के सामने अपने चुने हुए कौम इस्राएल को जिस तरह परमेश्वर धो रहा है, या हमारी खड़ी भाषा में बोले डमनी लेकर जैसे उसे धो रहा है, दुनिया के रोंगटे खड़े। अलकायदा तो कुछ नहीं, उससे खतरनाक तो हमास निकला। परमेश्वर कर रहा है। सेनाओं का यहोवा, इस्राएल का परमेश्वर ये कर रहा है। क्यों अपने लोगों से ऐसे क्यों कर रहा है? मैंने तुझे एक उद्देश्य से चुना है, देशों के बीच में साधारण एक देश बनकर रहने के लिए नहीं। तुझे मैंने अपनी व्यवस्था दी, तुम्हारे बीच में मेरा मंदिर था। प्रभु यीशु आया, यरूशलेम को देखकर फूट फूट कर रोया, हे यरूशलेम, हे यरूशलेम, कितनी बार मैंने तुझे अपने पंखों की आड़ में लेना चाहा। कहीं मेरे विषय में परमेश्वर ऐसे रो तो नहीं रहा। आइए हम सिर झुकाएं, आंखों को बंद करें, प्रार्थना करें। हालेलुया। मैं आगे और बहुत विषय लेना चाहता था, लेकिन प्रभु की आत्मा यहां पर रोक लगा रही है।
मूसा पहाड़ से पिछले सप्ताह हमने देखा कैसे व्यवस्था लेकर आया। आज हमने देखा परमेश्वर का निवास स्थान। अदन बगीचा में चला फिरा करता था, पूर्व का फाटक बंद हो गया। ज्वालामय तलवार के साथ केरूब को खड़ा कर दिया था। अब मानव जाति के इतिहास में एक नया अध्याय, परमेश्वर की महिमा पापी मनुष्य के मध्य में दिख रही है, पहली बार दिख रही है। सेनाओं का यहोवा महिमा के साथ अपने निवास स्थान में उतर आया है। जब हर काम वचन के अनुसार किया, इस्राएली लोग जय जयकार कर रहे हैं। वो 32 लाख से भी ज्यादा की भीड़ जब जय जयकार की ललकार कर रही तो क्या आवाज होगा? क्यों चिल्ला रहे हैं? परमेश्वर की महिमा हमारे मध्य में। प्यारे अजीज, आपके जीवन में परमेश्वर की महिमा आप चाहते हैं? अपने जीवन को वचन के अनुसार क्रम में लाएं, हर बात को क्रम में लाएं। थोड़ा आपका आइडिया और थोड़ा वचन नहीं, संपूर्ण तरीके से परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को ढाल दें। बाकी काम स्वर्ग करेगा, बाकी काम स्वर्ग करेगा। हे सेवक, हे प्रभु के दास, क्या तेरी सेवकाई वचन के अनुसार है? क्या तेरा जीवन वचन के अनुसार है? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आज बहुत से लोग इसराइल के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, हम सारी दुनिया के लिए प्रार्थना करते हैं, लेकिन इसराइल से बढ़कर हम अपने लिए प्रार्थना करें। प्रभु यीशु आ रहा है। इसराइल को ऐसे कष्ट में डालकर महाकष्ट के लिए तैयार कर रहा है। अभी जो हुआ ये तो कुछ नहीं, अब इससे भी बड़ा धोखा होने वाला है, इससे भी भयानक धोखा इसराइल के साथ होने वाला है। अब तो इसराइल के मदद के लिए अमेरिका भी आ गया, बाकी पाश्चात्य के देश भी आ गए, भारत ने भी अपना सहयोग दिया, लेकिन एक दिन आने वाला है, हे इसराइल, हे इसराइल, हाय तेरे ऊपर, तेरा सहायता के लिए कोई नहीं।
आज इस्राएल दुनिया के सामने मजाक बन गया। तेरा आयरन डोम कहां? तेरे फौजी कहां? हालेलुया। परमेश्वर मेरे से और आपसे बात कर रहा है। मैं किस पर घमंड करता हूं? मेरा घमंड तोड़ने में समय नहीं लगेगा। मेरे घमंड को तोड़ने में समय नहीं लगेगा। नम्र हो जाएं। इन वचनों के द्वारा प्रभु हम एक एक को आशीष दें। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं। आपके इस वचन के लिए धन्यवाद, आज की संगति के लिए धन्यवाद। बाप, आप स्पष्ट तौर पर हमसे बात कर रहे हैं। आपके वचन को गंभीरता से लेने के लिए, अपने जीवन को उसके अनुसार ढालने के लिए हम एक एक को मदद कर। तेरी आशीष मांगते हैं, तेरी आशीष मांगते हैं। प्रभु, आपके आगमन के लिए तैयार होने के लिए हमें सहायता कर। शैतान की युक्तियों को पहचानने के लिए भी मदद कर। सब महिमा आप ही को देते हैं। यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पिता का प्रेम, पवित्र आत्मा की सहभागिता हम सबके साथ अब से लेकर प्रभु यीशु मसीह के आगमन तक होती रहे, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत आयत में आशीष दे। प्रभु की मर्जी है तो अगले सप्ताह हम भोपाल से लाइव, अगर प्रभु की आमद में देरी हो तो आराधना में भाग ले पाएंगे। तब तक अभी हमें उत्तर प्रदेश में अलग-अलग जगहों में जाना है। पिछले दिनों में अलग-अलग जगहों में सेवा करने के लिए प्रभु ने मदद किया। अब उत्तर प्रदेश, यूपी में अलग-अलग जगहों में जाना है। अगर कोई संपर्क करना चाहता है व्हाट्सएप में संपर्क कर सकते हैं। और एक और सूचना है, अभी जो हम लोग का ऑनलाइन जो आराधना लाइव होता है वो हमारे यूट्यूब चैनल में लाइव के सेक्शन में आता है। जो प्रीमियर होता है वो लाइव के सेक्शन में नहीं, वो वीडियो के सेक्शन में आता है। सो आप जो भी है चैनल में जानते हैं, आप वीडियो के सेक्शन में जाएंगे तो ये आराधनाओं को आप देख सकेंगे। जब लाइव होता है तब आप उसको लाइव सेक्शन में देख पाएंगे। ये सेवकाई के लिए प्रार्थना करते रहें, अलग-अलग परिस्थितियों में रहकर इतना तक प्रभु ने काम करने के लिए मदद किया। हमें आपकी प्रार्थना की जरूरत है। प्रभु आप सबको बहुत आयत में आशीष दे। हमारा प्रभु अति शीघ्र आ रहा है। मारानाथा।